नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। आज फिर से हम आप लोग के लिए एक नया वीडियो लेके आया हूं। इस वीडियो में बात करेंगे national means cum merit scholarship scheme, यानी कि जिसको शॉर्ट में हम लोग NMMS scholarship का एग्जाम बोलते हैं और हम लोग मेधा छात्रवृत्ति के नाम से भी इसको जानते हैं। तो जो स्टूडेंट क्लास एट में NMMS scholarship का एग्जाम दिए हैं उन सभी स्टूडेंट का रिजल्ट जारी हो गया है। तो आज की इस वीडियो में हम आप लोग को बताने वाला हूँ कि कैसे आप लोग अपना स्टेट वाइज रिजल्ट को डाउनलोड करेंगे। किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, लगभग सभी स्टेट का स्टूडेंट का रिजल्ट जारी कर चुके हैं NMMS का। तो अगर आप लोग इस स्कॉलरशिप में एग्जाम दिए थे तो इसका रिजल्ट जारी हो चुका है। अगर आप इसको पास करते हैं तो आप जब नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल से स्कॉलरशिप अप्लाई करेंगे, जिसका स्कीम होगा national means cum merit scholarship scheme, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं national means cum merit scholarship scheme. इसमें जब आप अप्लाई करेंगे तो फर्स्ट टाइम अभी आप क्लास नाइन्थ में एडमिशन लिए हैं नया नया या फिर ले, लेने वाले हैं, तो जो क्लास एट का स्टूडेंट रहता है वही स्टूडेंट NMMS एग्जाम देते हैं। तो फिर आप जब NMMS को पास करेंगे तब तक आप नाइन्थ में एडमिशन ले लेंगे अपने एरिया का स्कूल में, किसी भी स्कूल में। फिर नाइन्थ का स्टूडेंट जब नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल से NMMS स्कॉलरशिप स्कीम के लिए न्यू रजिस्ट्रेशन करके फॉर्म अप्लाई करेंगे तो स्टूडेंट को क्लास नाइन्थ में बारह हज़ार रुपये का स्कॉलरशिप मिलेगा। फिर स्टूडेंट जब नेक्स्ट ईयर क्लास टेंथ में जाएंगे तब नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल में फिर स्कॉलरशिप ओपन होता है सितंबर से लेकर दिसंबर तक। फिर आप लोग अपना फॉर्म को रिन्यूअल करेंगे तो आपको टेंथ में भी बारह हज़ार मिलेगा। फिर नेक्स्ट ईयर इलेवेंथ जाएंगे तो फिर ओपन होगा, फिर नेशनल स्कॉलरशिप से रिन्यूअल करेंगे NMMS स्कीम मतलब नेशनल मीन्स को मेरिट स्कॉलरशिप स्कीम, फिर बारह हज़ार मिलेगा। फिर ट्वेल्व में जाएंगे फिर रिन्यूअल करेंगे तो बारह हज़ार, मतलब कि नेशनल मीन्स को मेरिट यानी कि NMMS scholarship का एग्जाम अगर आप सिर्फ एक बार क्लास एट में अगर देते हैं और पास अगर आप कर जाते हैं तो आपको इसी एग्जाम के तौर पे आपको चार साल तक बारह हज़ार रुपये करके स्कॉलरशिप का अमाउंट दिया जाता है। तो उसके लिए आप लोग को स्कॉलरशिप भी अप्लाई करना पड़ता है नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल से। तो जो स्टूडेंट पास करते हैं उसी वही स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि जब नेशनल स्कॉलरशिप से फॉर्म अप्लाई करेंगे तो आपका रोल नंबर पूछा जाएगा NMMS का, तो रोल नंबर फिल करना रहता है, ईयर फिल करके जैसे नेक्स्ट करेंगे तो आपका NMMS का स्कीम आएगा इस प्रकार। फिर इसको टिक करके फॉर्म अप्लाई करेंगे तो आपको स्कॉलरशिप मिलेगा। तो इसी NMMS scholarship एग्जाम का रिजल्ट आ गया है, तो रिजल्ट को आप लोग को कैसे डाउनलोड करना है स्टेट वाइज, चलिए इस वीडियो में आप लोग को स्टेप बता रहा हूँ। तो अगर आप लोग झारखंड से, बिहार से, किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, रिजल्ट को डाउनलोड करना है अपना नाम वाइज, तो कैसे डाउनलोड करेंगे चलिए बता रहा हूँ। तो वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ ग्रुप में जरूर शेयर कीजिएगा और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड, नया नया स्कॉलरशिप रिलेटेड अपडेट हमेशा पाने के लिए। तो सबसे पहले आप अपना मोबाइल का कोई भी एक ब्राउजर को ओपन कर लीजिए, जैसे हम गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लिए। उसके बाद गूगल में आप लोग को लिखना है फ्रेंड स्कॉलरशिप हेल्प डॉट इन, इस प्रकार लिख के आप लोग को सर्च करना गूगल में।
स्कॉलरशिप हेल्प डॉट इन और लिख के आपको गूगल में सर्च करना है। तो सर्च करेंगे तो फर्स्ट में एक वेबसाइट ओपन होगा स्कॉलरशिप हेल्प करके। इस वेबसाइट को आप लोग को ओपन करना है क्योंकि इसी वेबसाइट में आप लोग को स्कॉलरशिप रिलेटेड सभी अपडेट मिलेगा। अभी फिलहाल फर्स्ट में ही ये पोस्ट है NMMS scholarship exam result देख सकते हैं, या फिर आप लोग स्कॉलरशिप में NSP स्कॉलरशिप में चले जाएंगे क्योंकि नेशनल स्कॉलरशिप से ही होता है अप्लाई। तो NSP स्कॉलरशिप में जाएंगे, फिर national NMMS scholarship exam result वाला ऑप्शन आएगा, फिर इसको ओपन करेंगे। या फिर इस पोस्ट का डायरेक्ट लिंक हम आप लोग को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे दिए, NMMS scholarship exam result तरह के इंटरफेस ओपन होगा। फिर इस स्कीम के बारे में सभी जानकारी यहाँ पर आप लोग को हिंदी में दिया हुआ रहेगा, आके चेक कर लीजिएगा कि NMMS scholarship क्या है क्या नहीं, हिंदी में बताया गया है, या फिर इस वीडियो में तो हम बता ही दिए, आप लोग को समझ में आ गया होगा। नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व चार साल तक आप लोग को स्कॉलरशिप मिलेगा और चारों साल आप लोग को नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल से एक स्कीम के लिए अप्लाई करना होगा जिसका नाम है नेशनल मीन्स क्यू मेरिट। तो आप पास करेंगे तभी। तो रिजल्ट को देख लीजिए। तो रिजल्ट कैसे चेक करना, देखिए इसको थोड़ा और स्क्रॉल करना है, इस प्रकार स्क्रॉल करना है और यहाँ पर अप्लाई का वीडियो भी मिल जाएगा, आके चेक कर लेंगे आप लोग कैसे स्कॉलरशिप का अप्लाई किया जाता है, उसका वीडियो है। और अगर आप लोग अपना अपना स्टेट वाइज यहाँ पर रिजल्ट डाउनलोड करना चाहते हैं तो रिजल्ट का लिंक यहाँ मिल जाएगा। आप लोग अपना स्टेट को देखेंगे कौन सा स्टेट से आप है, सभी स्टेट का लिंक दिया गया है। और यहाँ पर हम लोग झारखंड से है तो झारखंड NMMS result में क्लिक करेंगे। आप जो भी स्टेट से अपना स्टेट में जाएंगे और इधर बगल वाला लिंक पे क्लिक करेंगे तो झारखंड स्टूडेंट हमें तो यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने फ्रेंड इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा, जहां पर आपको सभी झारखंड बोर्ड के सभी जो स्टेट गवर्नमेंट का होता है वो सब रिजल्ट आ जाएगा। अभी NMMS का रिजल्ट को आप लोग को यहाँ से चेक करना है तो देख सकते हैं आकांक्षा इंजीनियरिंग का भी रिजल्ट यहाँ पर आया हुआ है और हम लोग को NMMS exam result यहाँ पर है 2022 देख सकते हैं, इसको क्लिक करते हैं तो रिजल्ट का पीडीएफ फाइल यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर जितना स्टूडेंट का नाम दिख रहा सभी स्टूडेंट नेशनल स्कॉलरशिप से NMMS स्कीम के लिए एलिजिबल है, ये लोग अप्लाई करेंगे तो लोग को बारह हज़ार रुपया करके चार साल तक मिलेगा। चारों साल आप लोग को अप्लाई करना है, इस बात का ध्यान देंगे। अभी नाइन्थ में आप एडमिशन लेंगे किसी भी सरकारी स्कूल में तो नाइन्थ में अप्लाई करेंगे नेशनल स्कॉलरशिप से। अभी डेट ओपन है, न्यू रजिस्ट्रेशन करके फॉर्म फिलअप करेंगे और लास्ट में NMMS scholarship scheme national means Q merit scholarship scheme ही आएगा, उसको टिक करके ही फॉर्म को सबमिट करना। फिर जब नेक्स्ट ईयर टेंथ में जाएंगे तो याद रखेंगे सितंबर से लेकर दिसंबर के बीच में इस स्कॉलरशिप पोर्टल ओपन होता है, फिर उसी एप्लीकेशन आईडी पासवर्ड से रिन्यूअल करना है। फिर नेक्स्ट ईयर इलेवन जाएंगे फिर रिन्यूअल करेंगे, फिर ट्वेल्व जाएंगे फिर रिन्यूअल, इस प्रकार आप लोग को अप्लाई करना पड़ेगा। तो आप लोग अपना मेरिट लिस्ट में नाम को देख लीजिए, देख सकते हैं स्कूल वाइज स्टेट वाइज सभी स्टूडेंट का रिजल्ट यहाँ पर है। तो आप लोग अपना नाम को फाइंड भी कर सकते हैं। इस प्रकार कंट्रोल ऐप दबाएंगे और किसी भी स्टूडेंट का नाम अगर आप लोग को फाइंड करना है। तो यहाँ पर आप लोग अपना कंट्रोल ऐप कंप्यूटर में फाइंड का ऑप्शन आता है या मोबाइल से आप लोग है मोबाइल में सर्च वाला में जाएंगे, इस प्रकार आ जाएगा। फिर अपना नाम को इस प्रकार लिख देंगे और इस प्रकार सर्च करेंगे, देख सकते हैं। और ये रहा रोल नंबर, जो कि स्कॉलरशिप अप्लाई करते टाइम रोल नंबर पूछा जाएगा NMMS टिक करके। तो आप लोग ये रोल नंबर फिल करेंगे और अपना ही नाम जैसा यहाँ पर स्पेलिंग है सेम वैसा नाम से नेशनल स्कॉलरशिप में आप लोग न्यू रजिस्ट्रेशन करके फॉर्म फिलअप करना है। वीडियो भी पहले बना चुके हैं, आप लोग को डिस्क्रिप्शन पर आई बटन पे इस वीडियो को देख लेंगे, आप लोग देख लीजिएगा। पिछले साल का ही वीडियो है लेकिन सेम प्रोसेस हर साल रहता है, आप इसको एक बार जरूर देखिएगा। उसके बाद अगर आप पास कर गए हैं, यहाँ पर आपका नाम है, तो आपको स्कॉलरशिप सरकार की तरफ से मिलेगा। हंड्रेड परसेंट सभी को मिलता है NMMS जो भी पास करते हैं बारह हज़ार रुपया करके। तो आप लोग अपना अपना रिजल्ट को जरूर चेक करेंगे। इस प्रकार देख सकते हैं फ्रेंड, बहुतों स्टूडेंट हर साल पास आउट होते हैं, तो यहाँ पर आप लोग अपना रिजल्ट को चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दिए। स्टेट वाइज अपना अपना रिजल्ट को चेक करने का, तो आप लोग डाउनलोड करके चेक कीजिए या फिर किसी साइबर कैफे में जाके भी रिजल्ट को आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दिए। आप लोग डाउनलोड करके अपना रिजल्ट का जरूर अच्छा से फाइंड करेंगे। अगर आप पास किए हैं तो आपको स्कॉलरशिप मिलेगा और आप इस स्कॉलरशिप पोर्टल से, नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल से अपना NMMS national means को मेरिट स्कॉलरशिप स्कीम के लिए फॉर्म को जरूर से जरूर भरेंगे। ठीक है, तो जानकारी अगर अच्छा लगे आप लोग को तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ ग्रुप में शेयर करें, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए नया नया अपडेट हमेशा पाने के लिए। चलिए मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में।